Hello dear all, our today's topic is Advanced Tools in Tux Paint, which is lesson number 5 from your computer book, part 3. If आपको वीडियो पसंद आता है सो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि मेरा कोई भी न्यू वीडियो आएगा तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Okay, so let's start. Okay, so this is lesson number five है ना, हमारा लेसन नंबर फाइव कंटिन्यू है, चल ही रहा है और part one and part two lesson number five का हमने कर लिया है, ठीक है ना। इफ़ किसी को वीडियो नहीं मिला हो उसका तो मैं उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हो, ठीक है ना। क्योंकि सीक्वेंस से पढ़ना ज़रूरी होता है, वरना समझ नहीं आएगा, ठीक है ना। और इस चैप्टर को पढ़ना तो इसलिए भी बहुत ज़रूरी है यार, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, है ना। टक्स पेंट, पेंट करना आप लोगों को वैसे भी इतना पसंद आता है, और जब आप उसको इतना डिटेल में पढ़ोगे और उसके इतने अच्छे अच्छे फीचर्स, इफ़ेक्ट्स वगैरह जानोगे तो आपको तो और होना चाहिए ना कि मेरे को और जानना है और पढ़ना है, तो फिर मैं फटाफट से इनको अप्लाई करके देखूँ अपनी ड्राइंग में, है ना। एंड आई होप बेटा जिसके घर में भी कंप्यूटर सिस्टम है तो वो इसको फॉलो कर रहे होंगे जो मैं बताती जाती हूँ, ठीक है ना। सो टक्स पेंट में हमने लेसन नंबर फाइव में advance tools in Tux Paint में कुछ इफ़ेक्ट्स पढ़ लिए थे, आज कुछ कुछ इफ़ेक्ट्स और पढ़ने वाले हैं, फिर पार्ट फोर में और पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो आज हमारा जो इफ़ेक्ट है, आज का जो फर्स्ट है टॉपिक वो क्या है, एज इफ़ेक्ट, ठीक है ना। एज इफ़ेक्ट, अब एज का मीनिंग क्या होता है, मतलब एज मीन्स किनारे, है ना, किनारे जिसको हम बोलते हैं, जैसे कि हिंदी में बोलें तो भुजाएँ टाइप का, है ना, जो भुजाएँ होती हैं हिंदी में, तो वही होता है एजेस, ठीक है। किनारा, मेन तो किनारा समझ लो ना, जैसे कोई भी शेप बना है तो उसका किनारा किनारा, ठीक है, उसके कितने किनारे हैं, ठीक है ना, तो उनको हम एज कहते हैं। अब क्या है, ये एज इफ़ेक्ट है। अब देखते हैं एज इफ़ेक्ट में हमको करना क्या है, है ना, कैसे इसका यूज़, कैसे हम पढ़ते हैं, क्या करते हैं। तो चलो देखो, स्टार्ट करती हूँ मैं, पहले रीड करती हूँ, आपको इसका पिक्चर भी दिखाती जाऊँगी और आप समझते भी जाना और फिर मैं आपका एक्सप्लेन भी करती जाऊँगी, ठीक है ना। So it is a very unique feature in Tux Paint. We can differentiate the edges from an already drawn image. Let us see how it works. क्या है जो एज इफेक्ट है वो टक्स पेंट का बहुत यूनिक फीचर है, ठीक है ना। एज इफेक्ट क्या है, टक्स पेंट का बहुत यूनिक फीचर है। इससे हम कर क्या सकते हैं, हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एजेस को। मतलब कि हमने ऑलरेडी एक शेप को सेलेक्ट कर लिया है, तो जब हम शेप सेलेक्ट करेंगे तो बनी बात है बेटा, शेप, शेप आपको कैसा मिलेगा, प्रॉपर मिलेगा, आधा अधूरा शेप नहीं मिलेगा, है ना। अगर आप ट्राइंगल चूज़ करोगे तो आपको प्रॉपर ट्राइंगल मिलेगा, रेक्टेंगल चूज़ करोगे तो रेक्टेंगल मिलेगा, स्क्वायर चूज़ करोगे तो स्क्वायर मिलेगा, ठीक है ना। वो आधा अधूरा तो आपको मिलेगा नहीं, पूरा पूरा शेप बना हुआ मिलेगा, ठीक है।
तो पूरे बने हुए शेप में से हम क्या कर सकते हैं, एजेस को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। जो ऑलरेडी हमारे पास शेप है, हमारे पास जो भी फिगर है, उससे हम एजेस को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है ना। अब हम फटाफट से ये देखते हैं कि इसका वर्क हम कैसे करते हैं, ये कैसे इसको यूज़ करते हैं, ठीक है ना, कैसे इसको यूज़ किया जाता है Tux Paint में। Okay, so see, I hope बेटा स्क्रीन क्लियर है, I hope मेरी वॉइस क्लियर है, ठीक है ना। और वीडियो को पूरा देखना तभी समझ आने वाला है, बीच में नहीं छोड़ना, ठीक है ना। ओके, क्योंकि हम सिर्फ एग्ज़ाम देने के लिए वीडियो नहीं देख रहे हैं, हम पढ़ाई करने के लिए, समझने के लिए, है ना। जैसे हम स्कूल में पढ़ाई करते थे, समझते थे, तो हम सेम वही कर रहे हैं। Okay okay, so first click on the shape tool and select any filled shape from the sub tool box, ठीक है ना। किस में क्लिक कर दोगे सबसे पहले? सबसे पहले आप शेप टूल में क्लिक करोगे। किस टूल में क्लिक करोगे? शेप टूल में, और कोई भी शेप को सेलेक्ट कर लोगे सब टूल बॉक्स में से, ठीक है ना। सबसे पहले किस में क्लिक किया आपने? देखो यहाँ पर शेप टूल में सबसे पहले इसमें क्लिक कर दिया, उसके बाद ये क्या हो जाएगा, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास यहाँ पर एक और सब टूल बॉक्स आ जाता है। आप शेप में जैसे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे शेप्स का सब टूल बॉक्स आएगा। फिलहाल यहाँ पे मैजिक लिखा हुआ है, लेकिन जब हम उसकी बात करें, जब हमको शेप लेना है, तो अगर आप शेप टूल को सेलेक्ट करोगे तो आपके पास यहाँ पे शेप टूल का सब टूल बॉक्स आएगा, वहाँ से आप कोई भी एक शेप को चूज़ कर लोगे। तो यहाँ पे इन्होंने कौन सा शेप को चूज़ किया है, ये वाले शेप को चूज़ किया हुआ है, ठीक है ना। इस शेप को चूज़ किया हुआ है जो कि क्या है, फिल्ड है, मतलब भरा हुआ है। फिल्ड मतलब भरा हुआ, ठीक है। हमको ऐसा ही शेप चूज़ करना है जो फिल्ड हो, जो भरा हुआ हो, खाली नहीं हो, ब्लैंक नहीं हो। अब देखो इसमें कलर है ना, ये हल्का सा पिंकिश सा कलर ये भरा हुआ है, तो ये ठीक है, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। ओके, अब आपको बेटा सब पता है, सब टूल बॉक्स, शेप टूल, क्योंकि ये सब हमने पहले पढ़ा हुआ है, पढ़ लिया है, है ना। इसलिए मैं आपसे बार बार कह रही हूँ कि पुराने वीडियोस भी देखना ही देखना, तभी समझ आएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, शेप टूल में क्लिक किया सबसे पहले, उसके बाद एक शेप को सेलेक्ट कर लिया जो कि फिल्ड है, ठीक है। कहाँ से, सब टूल बॉक्स से सेलेक्ट कर लिया। Now select the magic tool and choose edge edge from the sub tool box. फिर हमने क्या किया, फिर मैजिक टूल को सेलेक्ट कर लिया, है ना। जैसे कि आपको पता है बेटा, मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ। सी, ये जो मैं कोई भी टूल होता है ना Tux Paint में, कोई भी टूल है वो आपको खुद बताता है कि मैं ये वाला टूल हूँ। आप यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे छोटू सा मैजिक लिखा हुआ है, सेम शेप में भी छोटू सा शेप लिखा होगा। यहाँ पे जैसे एज है तो एज में भी एज लिखा हुआ है, मतलब हर एक टूल अपने बारे में खुद ही बताता है कि मैं ये वाला टूल हूँ, तो आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है ना। वो खुद बताता है भाई मेरा नाम एज है, भाई मेरा नाम मैजिक है, है ना। ये सब वो खुद ही बताता है टूल, क्योंकि उसमें खुद लिखा ही होता है, ठीक है ना। सो क्या करना है, मैजिक टूल को सेलेक्ट करोगे आप, उसके बाद क्या, उसके बाद मैजिक टूल में जो सब टूल बॉक्स आ जाएगा ना उसका साइड में, राइट हैंड साइड में, तो वहाँ से आप Edges Effect को सेलेक्ट कर लोगे, ठीक है। यहाँ पर देखो देखो बेटा सॉरी मैंने पहले आपको बोला कि ये शेप टूल है बट ये मैजिक टूल है, ठीक है ना। ये मैजिक टूल है। शेप टूल के बारे में आपको बताया गया है इस चैप्टर में फर्स्ट लाइन में, इस वाले टॉपिक में, बट क्या है यहाँ पे उसको दिखाया नहीं गया। ये आपको मैजिक टूल के बाद से उसका बॉक्स बना हुआ है, ठीक है ना। तो ये बेटा मैजिक टूल है, ठीक है। मैजिक टूल को उसके बाद पहले हम शेप टूल को सेलेक्ट करके एक शेप तो उसको सेलेक्ट कर ही लेंगे जो कि फिल्ड होगा। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम मैजिक टूल में जाएंगे। ये मैजिक टूल है, ठीक है। उसके बाद जैसे हम मैजिक टूल में इसमें क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे पास राइट हैंड साइड में मैजिक टूल का सब टूल बॉक्स ओपन हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ से जो कि ये एज इफेक्ट है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे लिखा भी हुआ है एज इफेक्ट, ठीक है ना। तो हम एज इफेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। एज इफेक्ट को हमने सेलेक्ट कर लिया। Okay, now third, using your magic wand, click and drag it over the entire picture. You will observe that the edge of the shape start appearing. Okay, okay, so अब क्या करना है, थर्ड में क्या है, हम मैजिक वॉन्ड, मैजिक वॉन्ड जानते हो ना बेटा, जो पूरे पूरे वीडियो देख रहा है ना उसको सब बहुत अच्छे से पता है कि मैजिक वॉन्ड क्या होता है। ये होता है ना, ये हमारी जादू की छड़ी, ठीक है ना। ये क्या है, मैजिक वॉन्ड। क्या करोगे बेटा, जब Tux पेंट में हम वर्क करते हैं ना तो हमारे पास ये पॉइंटर बन के नहीं आता है, ये पॉइंटर बन के नहीं आता है, ठीक है ना। क्या बन के आता है, ये मैजिक वॉन्ड बन के आता है। जो हम माउस लेके जाते हैं ना, ड्रैग वगैरह करते हैं, तो हम इसको करते हैं, ना कि पॉइंटर को करते हैं। वो मैजिक वॉन्ड बन के आता है, ठीक है ना। Okay, so using your magic wand click and drag it over the entire picture, है ना। क्या करोगे, जो आपका आपने सेलेक्ट किया हुआ है, जो भी आपने शेप को सेलेक्ट किया हुआ है उसके ऊपर से, मतलब इसके ऊपर से उसको, ये जो मैजिक वॉन्ड है हमारा, इसको ड्रैग करोगे, है ना, पूरी पिक्चर में से इसको ड्रैग करोगे। उसके बाद आप क्या देखोगे, आप ऑब्जर्व करोगे कि धीरे धीरे क्या होगा, आप जो वो है ना, जो आपका शेप है उसके किनारे दिखने लगेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देखो, ये मैंने जूम किया, ये आपका फील्ड पूरा शेप एक बना हुआ है, ठीक है। जैसे अपन ने ये वाला एज इफेक्ट को अप्लाई किया, यहाँ पे लिखा ना बिफोर, पहले ऐसा था, फिर जैसे हमने एज इफेक्ट को अप्लाई किया, ये धीरे धीरे से क्या, ये हटने लगा और हमें किनारे दिखने लगे। देखो ये किनारे दिखने लगे, दिख रहा है ना ये किनारे, किनारे ही दिख रहा है ना ये। तो धीरे धीरे से उसका कलर हटने लगा, हटने लगा और उसके किनारे दिखने लगे। तो एज इफेक्ट का क्या है, यही यूज़ होता है कि वो हमको एजेस दिखाता है। कोई भी एक हमने शेप सेलेक्ट किया जो कि फिल्ड है, भरा हुआ है, ठीक है ना, एक भरे हुए शेप को, जैसे कि यहाँ पे दिख ही रहा है, यहाँ पे ये शेप यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्टेड है, इसमें हल्का पिंकिश सा कलर है, ये भरा हुआ है। एज इफेक्ट का हम यूज़ क्यों करते हैं, अगर हमको उनके किनारे देखना है, ठीक है ना, किनारे देखना है, वो जो फिल्ड वाला पार्ट है उसको हटाना है, तो हमने एज इफेक्ट का यूज़ किया। जैसे हम एज इफेक्ट का यूज़ करेंगे तो क्या होता जाएगा, आपको इसके किनारे ऐसे दिखते जाएंगे, ठीक है ना, जो किनारे बने हुए हैं।
तो वो ऐसे से ऐसे में कन्वर्ट होने लगेगा एज इफेक्ट का यूज़ करने के बाद, ठीक है ना। ओके, समझ आया ना क्यों कर रहे हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट क्या है, let us apply this effect to one of the stamps and observe the changes. तो किसी भी स्टैम्प में भी हम इस इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। स्टैम्प का मीनिंग जानते हो, स्टैम्प के बारे में भी हमने पढ़ा है, इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो देखो तो आपको पता चल जाना है, ठीक है ना। स्टैम्प टूल में भी इसका यूज़ करेंगे तो वहाँ से उसका पूरा जितने भी एजेस हैं वो स्टैम्प में भी दिखाने लगेगा, ठीक है ना। ओके, सो यहाँ पर हमारा फिनिश हुआ एज इफेक्ट। अब आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, नेक्स्ट इफेक्ट है, चलो वो देखते हैं कौन सा इफेक्ट है, ठीक है ना। आई होप बेटा एज इफेक्ट आपको समझ आ गया होगा, ठीक है ना। Okay okay, now next effect is क्या है, foam effect. Okay, foam effect, ठीक है ना। अब फॉर्म का मीनिंग आप बहुत अच्छे से जानते हो, होता क्या है फॉर्म जानते हो ना। जब किसी चीज़ को वॉश करते हैं तो उसका फॉर्म निकलता है, सोप का यूज़ करते हैं तो फॉर्म निकलता है, किसी डिटर्जेंट का यूज़ करते हैं तो उससे भी फॉर्म निकलता है, ठीक है ना। वही होता है फॉर्म। अब देखो Tux पेंट में फॉर्म इफेक्ट क्या होता है, उसका यूज़ क्या होता है, ठीक है। चलो स्टार्ट करती हूँ। सी, ध्यान से देखना, सुनना और ध्यान से समझना, ठीक है ना। Okay, You must have seen your mother washing your clothes. Whenever she adds washing powder to the water, you see a lot of foam. In the same way, this tool adds the foam effect whenever, wherever you want. Okay, चलो देखो, आपने अभी मैंने आपको बताया फॉर्म क्या होता है, ठीक है। आपने अपनी मम्मा को कपड़े धोते हुए तो देखा ही होगा, मम्मा कपड़े धोती है ना, तो देखा होगा कपड़े वॉश करते हैं ना, तो आपने देखा होगा जैसे मम्मी क्या करती है, पानी में आ, अपना जो वॉशिंग पाउडर है उसको ऐड करती हैं और थोड़ा सा ऐसे उनको घोलती हैं तो क्या एक झाग निकलता है, फॉर्म निकलता है ना, फॉर्म फॉर्म हो जाता है। तो वही क्या है, उसी को हम फॉर्म कहते हैं, ठीक है, होता है ना। जब आप नहाते हो, सोप का यूज़ करते हो, बॉडी में सोप लगाते होगे, फॉर्म निकलता होगा ना, तो वो क्या होता है, फॉर्म होता है, ठीक है। तो वही होता है फॉर्म। अब उसी का क्या होता है, अब देखो उसका एक इफ़ेक्ट बना हुआ है Tux पेंट में, उसको हम फॉर्म इफेक्ट कहते हैं। अब देखो कि Tux पेंट में इस इफेक्ट का क्या यूज़ होता है, ठीक है ना। वो अगर हमको वो वैसा वाला फॉर्म इफेक्ट चाहिए ना अपनी ड्राइंग में, अपनी पेंटिंग में, तो हम Tux पेंट में इसको भी ला सकते हैं, क्योंकि Tux पेंट हमको फॉर्म इफेक्ट भी देता है भाई, बहुत कुछ देता है यार ये Tux पेंट, है ना। चलो, so start with first. First, now select magic tool and see and select the grass effect. Draw some grass at the river bed side as shown here. देखो ज़रा क्या करना है, मैजिक टूल में जाओ, ठीक है। मैजिक टूल में आपने मैजिक टूल को सेलेक्ट किया, आपने पचास बार मैजिक टूल सेलेक्ट कर चुका है, आपको पता है कहाँ होता है मैजिक टूल, ठीक है। मैजिक टूल को आपने सेलेक्ट किया और वहाँ से ग्रास इफेक्ट ले लिया, ठीक है। ग्रास इफेक्ट को सेलेक्ट करके अपन ने इस टाइप का कुछ बनाया। मैजिक टूल में गए, ग्रास इफेक्ट को लिया और इस टाइप का हमने कुछ बनाया है ना, ये घास वास टाइप का रिवर बना दी ऐसे करके, ठीक है। ये सब हमने ड्रॉ कर दिया। अब आपको ये ड्रॉ करना बहुत ईजी हो गया, हमने पढ़ लिया है इसको, ठीक है ना। पार्ट्स इसके पहले के देखो, सब पता चल जाएगा, ठीक।
तो हमने ऐसी अपनी ड्राइंग बना ली। उसके बाद क्या second, now select the foam effect and draw some foam over the grass in some places. अब क्या करो, फॉर्म इफेक्ट को सेलेक्ट करो। किस इफेक्ट को सेलेक्ट करोगे? फॉर्म इफेक्ट को सेलेक्ट करोगे, है ना। आपको फॉर्म इफेक्ट भी मिल जाना है यहीं पर, ठीक है। मैजिक इफेक्ट में आपको फॉर्म इफेक्ट भी मिल जाएगा। तो फॉर्म इफेक्ट को सेलेक्ट कर लो और जहाँ जहाँ आपका मन कर रहा है क्लिक क्लिक करके फॉर्म इफेक्ट को वहाँ पे जैसे क्लिक करते जाओगे तो वहाँ वहाँ ऐसे फॉर्म फॉर्म आता जाएगा। देखो यहाँ पर ये फॉर्म टाइप का दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना, ये पूरा इसने सेलेक्ट किया हुआ है ऐसे, तो ऐसे फॉर्म फॉर्म आ गया, ठीक है। Now third, select the flower tool and draw flower with different colours. फिर क्या कर लो बेटा, फ्लावर टूल को सेलेक्ट कर लो। मतलब अब आपको कुल मिला के ड्राइंग करना है और ड्राइंग को इतना सुंदर बना सकते हो, बना दो। हमने क्या किया, सबसे पहले मैजिक टूल में गए तो हमने ग्रास इफेक्ट सेलेक्ट किया, तो हमने ऐसे करके यहाँ पर ग्रास वगैरह बना दिया, ऐसे ड्रॉ कर लिया तो रिवर बन गई, ठीक है। रिवर वाला यहाँ पे कलर कर दिया, ठीक है, ऐसे करके सब ग्रास कर दिए। उसके बाद फॉर्म इफेक्ट को हमने सेलेक्ट कर लिया तो ये हमने यहाँ पे फॉर्म्स वगैरह को ऐड कर दिया यहाँ पर, ठीक है। और फ्लावर टूल को सेलेक्ट कर लेंगे तो हम अपनी ड्राइंग में क्या कर सकते हैं, अपनी ड्राइंग में फ्लावर्स को ऐड कर सकते हैं, जहाँ जहाँ हमारा मन कर रहा है वहाँ वहाँ हम फ्लावर्स ऐड कर सकते हैं, ठीक है। Now, now select the pen tool, choose starfish shape from the sub tool box, select brown colour from the colour palette and draw a few starfish on the form. Then select vine tool and pick and pick green color to draw the upper part of the tree. Okay, similarly you can use many brush shapes and magic effects to draw beautiful pictures. चलो अब मैं आपको दूसरा पिक्चर दिखाती हूँ जिसमें इतना कुछ हुआ है, ठीक है ना, वो आपको पिक्चर में दिखेगा। ओके, अब आपने क्या करना है, आपको सिर्फ मेरी आवाज़ ध्यान से सुननी है और मैं स्क्रीन में आपको क्या-क्या बता रही हूँ, क्या-क्या दिखा रही हूँ, वो आपको देखना है, ठीक है ना। आपको स्क्रीन में क्या दिख रहा है, ये फिगर दिख रहा है यूजिंग द वाइन इफेक्ट ऐसे करके, ठीक है ना। जो भी अभी मैंने आपको रीड किया, अब वो यहाँ पे कैसे कैसे अप्लाई हुआ है वो आपको बताती हूँ। क्या किया था हमने, फिर स्टार्टिंग से देखो, ठीक है। हम मैजिक टूल, हमने क्या मैजिक टूल में गए, वहाँ से ग्रास इफेक्ट लिया तो हमने एक ग्रास वगैरह बना दी, ऐसे रिवर ड्रॉ कर दी हमने, ठीक है, ये कर दिया। उसके बाद हमने क्या किया, फॉर्म, फॉर्म इफेक्ट में गए, यहाँ पे हमने फॉर्म ऐड कर दिया, आपको दिख रहा होगा, कर दिया ऐड फॉर्म, हमारी आधी पिक्चर रेडी हो गई थी लास्ट में। अब फिर हमने क्या किया, फिर हम फ्लावर टूल को लिया, ठीक है। अब देखो फ्लावर टूल हमने सेलेक्ट किया तो फिर क्या किया हमने, फ्लावर टूल के बाद ये किया, फ्लावर यहाँ पे क्लिक क्लिक करे तो यहाँ पे फ्लावर्स लग गए, ठीक है, फ्लावर्स लग गए ना। अब क्या करना है, फिर हमको पेंट टूल में जाना है। फिर आप जैसे पेंट टूल में जाओगे, ये है आपका, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है पेंट टूल। जैसे आप पेंट टूल में जाओगे तो आपको ऐसे ब्रशेस मिल जाएंगे। आपको क्या शेप को सेलेक्ट करना है, ये स्टार फिश वाला शेप को सेलेक्ट करना है, इसको आपने सेलेक्ट किया, ठीक है। या ये सब टूल बॉक्स है ना ब्रशेस का, पेंट में जाओगे आपको ब्रश मिलेंगे, ये ब्रश का सब टूल बॉक्स है पूरा, ठीक है। आपको कौन सा शेप लेना है, ये स्टार फिश वाला शेप लेना है, यहाँ पे स्टार फिश बनी हुई ना, ये वाला आपको शेप लेना है, ठीक है। इतना आपने कर लिया।
उसके बाद क्या करना है, कलर पैलेट में जाना है। कलर पैलेट कहाँ होता है ये पता है आपको, ये होता है कलर पैलेट। कलर पैलेट में से आप ब्राउन कलर को सिलेक्ट करोगे। कौन सा कलर? ब्राउन कलर, ठीक है ना। आई सॉरी, ये ब्राउन कलर नहीं होगा, ये हमारा कलर पैलेट है, ब्राउन कलर हमारा ये होगा, ठीक है। हमने ब्राउन कलर को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद क्या करना है, जहाँ जहाँ ये फॉर्म था ना, देखो ये फॉर्म बना हुआ है, जहाँ जहाँ फॉर्म था वहाँ वहाँ हमने स्टार वाला शेप सेलेक्ट कर लिया था और हमने कलर भी सेलेक्ट कर लिया। तो अब जहाँ जहाँ फॉर्म है वहाँ पे ब्राउन कलर की स्टार फिश आपको दिख रही होंगी, ये देखो। और भी आप अपना कोई भी कलर, जिस भी कलर की आपको स्टार फिश चाहिए ना, कोई ज़रूरी नहीं कि आप ब्राउन कलर ही लो, आपको जो कलर चाहिए आप यहाँ कलर पैलेट में से ले सकते हो। उस कलर का यहाँ पे आपने स्टार फिश को ऐसे ड्रॉ कर दिया, क्लिक कर दिया तो वो ड्रॉ हो जाएंगी, ठीक है ना। उसके बाद क्या किया, वाइन टूल को सेलेक्ट किया। वाइन टूल मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कैसा होता है वाइन टूल, ऐसा होता है vine tool, vine effect heart shape type का, इस टाइप का होता है वाइन इफेक्ट, ठीक है ना। तो हमने वो सेलेक्ट किया तो हमने वो भी कर लिया यहाँ पर, ठीक है, उसको भी अप्लाई कर दिया। And pick the green colour to draw the upper part of the tree. फिर हमने ग्रीन कलर लिया, उसके बाद ये ट्री का अपर पार्ट, ये देखो, ये इसको ड्रॉ कर लिया है ना, ये ऊपर पार्ट वाला। वाइन इफेक्ट से ही ये इसकी जो लीव्स है ना बहुत अच्छे से बन जाती हैं। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे हमने ट्री बनाया हुआ है, वाइन इफेक्ट को लिया हमने, उसके बाद फिर ग्रीन कलर को सेलेक्ट किया तो क्लिक क्लिक करके यहाँ पे हमने ट्री ड्रॉ कर दिया, ठीक है। Similarly you can use many brush shape magic, magic effects to draw beautiful picture. Similarly आप क्या कर सकते हो, मतलब अपनी ड्राइंग को जितना भी सुंदर, जितना भी ब्यूटीफुल बनाने के लिए आप इफेक्ट वगैरह इस यहाँ से कोई भी शेप, कोई भी कलर जो आपको पसंद है वो सब सेलेक्ट करके अपना ड्राइंग आप बना सकते हो, ठीक है। क्लियर हो गया ना? I hope बेटा क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। फिर से रिपीट करूँ क्या? चलो एक बार एकदम शॉर्ट में करती हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले हमने क्या किया था, हमने मैजिक टूल में से ग्रास इफेक्ट लिया तो ऐसे ग्रास बना दी, ये रिवर बना दी। फॉर्म इफेक्ट को सेलेक्ट किया तो हमने ये फॉर्म बना दिया, यहाँ पर फॉर्म इफेक्ट दे दिया। उसके बाद हम कहाँ गए, पेंट टूल में गए, ये होता है आपका पेंट टूल, हम यहाँ पेंट टूल में गए। उसके बाद हमारे पास सब टूल बॉक्स ओपन हो जाएगा ये ब्रशेस का, हमको कई शेप में ब्रश मिल जाते हैं। हमने स्टार फिश वाला इफेक्ट को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम कलर पैलेट में गए, ये होता है आपका कलर पैलेट। यहाँ पर मैं आपको ब्राउन कलर इसमें बोला है ब्राउन कलर सेलेक्ट करो, बट आपको जो कलर चाहिए आप उसको सेलेक्ट कर लो, डिफरेंट डिफरेंट कलर आप कर सकते हो हर बार। उसके बाद हमने यहाँ पे स्टार फिश को ड्रॉ कर दिया, छोटू छोटू सा आपको दिख रहा होगा स्टार फिश।
कर दिया इतना। उसके बाद हमने वाइन इफ़ेक्ट को सेलेक्ट किया। वाइन इफ़ेक्ट इस टाइप का इफ़ेक्ट को वाइन इफ़ेक्ट कहते हैं। ये क्यों काम आता है? ये ट्री की लीव्स बनाने के काम आता है। आपको दिख रहा होगा ये साइड में एक ट्री बना हुआ है। उसकी क्लिक क्लिक करके हमने ग्रीन कलर को सेलेक्ट किया तो यहाँ से पूरा उसकी ट्री बना दिया, उसके ऊपर का पार्ट बना दिया, ठीक है। और फ्लावर्स भी हमने चूज़ किए थे, सेलेक्ट किए थे, तो यहाँ पे देखो फ्लावर्स वगैरह भी ऐड कर दिए। ऐसे करके हम कितना भी यूज़ करके अपनी ड्राइंग को सुंदर बना सकते हैं, ठीक है ना। सो बेटा यहाँ पे आपके दो टॉपिक फिनिश हो गए, एज इफ़ेक्ट और फॉर्म इफ़ेक्ट, है ना। अब इसका पार्ट फोर आएगा और पार्ट फाइव आएगा, ठीक है। दो पार्ट अभी इसके और आएंगे तो दो पार्ट में चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा आपका, ठीक है ना। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। और बेटा जैसे कि आपको पता है कि मैं पूरा वीडियो देखने को क्यों बोलती हूँ, क्योंकि मैं एक एक चीज़ डिटेल में समझाती हूँ और वो आपको तभी समझ आना है जब आपको, जब आप पूरा वीडियो देखोगे, है ना। मेरे वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो जाते हैं बट मैं पूरी जान लगा देती हूँ आपको समझाने के लिए कि आपको समझ में आना चाहिए, है ना। वरना पाँच मिनट का वीडियो बना के मैं भी जा सकती हूँ कि रीड कर दूँ और बोल दूँ ऐसा ऐसा और बात ख़त्म, है ना। बट मैं ये नहीं करती, मेरे को लगता है कि पूरा ही समझो आप, ठीक है ना, क्योंकि तब आप प्रैक्टिकल करोगे तभी आपको आएगा, जब आप पूरा एकदम स्टेप बाय स्टेप समझोगे, ठीक है ना। ओके सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। ओके चलो bye bye, take care, thank you so much.